सो हरीश प्रसाद जी, आप कितने दिनों से हैं यहाँ? आठ दिनों से हैं।
जी मैम, आठ दिनों से हम लोग यहाँ पर जो है डे नाइट यहाँ पर सेवा दे रहे हैं।
हाँ
इसके साथ में मैम हमारे जो एंबुलेंस है, यहाँ पर दो टाइप की एंबुलेंस उपलब्ध है। एक ए एल एस है, हमारी वाली ए एल एस है और ये बी एल एस है।
हाँ हाँ।
ये एडवांस थोड़ा इससे है और ये बेसिक लाइफ सपोर्ट है जो नियर बाई में।
अच्छा, ये बेसिक है और ये एडवांस्ड है।
जी एडवांस है।
जी
जी जी। तो इसमें मैम कुछ चीज़ें आप देख सकते हैं कि जैसे फर्स्ट में आपको दिख रहा है कि एक स्ट्रेचर यहाँ पर पेशेंट के लिए होता है।
जी।
इसके साथ साथ एक और हमारे पास स्ट्रेचर होता है जो पोर्टेबल होता है, कभी कोई मैम ये ऐसे ही होता है ये।
इसको थोड़ा दिखाएंगे ये मतलब ये, अच्छा ठीक है, ये वाला स्ट्रेचर है जो आप अंदर से उनको लेके अगर ज़रूरत पड़ी।
जी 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 जी, ये पोर्टेबल होता है, अगर ज़रूरत पड़ी तो इसको जो है कहीं से भी पेशेंट को इसमें जो है लाया जा सकता है अपनी एम्बुलेंस तक।
जी।
इसके साथ साथ मैम मैं आपको चीज़ों को दिखाता हूँ कि जो है ये हमारी कुछ जी, ये स्ट्रेचर है जिसमें जो है पेशेंट को जो है पोजीशन में लिटा करके उसको जो है ट्रीटमेंट हम यहाँ पर दे सकते हैं।
ये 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 दूसरा स्ट्रेचर है। हाँ
जिसके साथ साथ मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर कुछ मशीनें हमारे पास लगी हुई हैं, जैसे कि ये जो है एक मशीन है कार्डिक पेशेंट के लिए होती है।
जी, ये वाली
जो जी जी, डिफ्लोरेटर नाम से।
थोड़ा निकाल सकते हैं? अच्छा, इससे होता क्या है, बोलते जाइए थोड़ा सा।
जी मैम, इसमें जैसे ईसीजी का जो काम होता है वही काम इसमें होता है। ये जो मशीन है, इसके साथ एक और हमारे पास मशीन है, मल्टी स्कोप नाम है इसका।
हाँ अच्छा।
इसमें दो से तीन चीज़ें शो होती है, जैसे कि इसमें बीपी इसका पेशेंट का वाइटल्स जो होते हैं उनको जो है लिया जाता है। बीपी हो गया, एसपीओ टू सेचुरेशन हो गया, या पल्स रेट उसका हो गया, ये सारी चीज़ें मॉनिटरिंग ये करता है।
जी। हाँ। जी।
इसके साथ मैम आप देख सकते हैं कि ये ऑक्सीजन के दो यहाँ पर जो है कंडक्टर लगे हुए हैं।
हम्म
इसके लिए दो और सिलेंडर इसके नीचे शिफ्ट कर दिए गए हैं। इसके लिए बी टाइप सिलेंडर हैं, बड़े साइज़ के हैं।
हम्म हम्म
और इसके साथ मैम और चीज़ें हमारे पास जो अवेलेबल हैं यहाँ पर कि कुछ हमारे पास मेडिसिन्स इसमें उपलब्ध हैं जो इसमें हमको प्रोवाइड कर दी जाती है और हम पेशेंट को जो है देते हैं।
हम्म बाहर निकाल के दिए।
तो ये कुछ इंजेक्शन फॉर्म है, ये हमारे कुछ जैसे कि आप देख सकते हैं कि सांस से संबंधित अगर कोई किसी पेशेंट को आती है तो ये जो इटोफाइलिन डेरीफाइलिन इंजेक्शन हमारे पास है।
जी।
सीवर पेन अगर किसी को तो ट्रामाडोल इंजेक्शन जैसे हमारे पास उपलब्ध है, या वॉमिटिंग अगर किसी को होती है तो हमारे पास जो है ऑन्डनसेट्रॉन इंजेक्शन भी यहाँ पर उपलब्ध है।
हाँ। तो सारी चीज़ें जो इमीडिएटली रिक्वायर्ड हो सकती है, जो उनको जल्दी चाहिए, वो सब आपके पास अवेलेबल है।
पैरस जी जी मैम, हाँ हाँ जी, इसके लिए सबसे पहले तो मैम जो भी श्रमिक अंदर से आएंगे तो डॉक्टर की निगरानी में उनका रखा जाएगा, उनसे प्रिस्क्राइब होगा कि इनको क्या नीड्स है और उनको क्या देना है।
हाँ।
इसके साथ हमारे पास जो और चीज़ें हैं मैम, ये मेडिसिन हमने आपको दिखा दी है। इसके साथ साथ जो है और भी चीज़ें जैसे कि कुछ हमारे पास ये कॉटन्स हो गए, बैंडेज हो गया, या फ्लूइड्स वगैरह भी हमारे पास उपलब्ध है अगर किसी को डिहाइड्रेशन ऐसा कुछ होता है।
हाँ जी, जी। ये सब आ, अगर ड्रेसिंग वगैरह करनी पड़ जाए, चोट वोट लगी हो किसी को, तो ये सारी चीज़ें दवाइयों के साथ यहाँ मौजूद हैं।
जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल, ड्रेसिंग का जो जी बिटाडीन वगैरह सारा कुछ इसमें जो है रखा गया है कि उनको जो है ऐसे भी इसमें होता ही है, नॉर्मली इसमें रखा जाता है।
जी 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 जी।
हमारा जो है ट्वेंटी फोर आवर्स की हमारी सर्विस होती है तो उसकी ये चीज़ें हमें रखनी होती है।
हाँ। तो हम इसको एडवांस्ड इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि इसमें ऑक्सीजन है और ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स अलग से लगे हुए हैं।
ऑक्सीजन जी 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 बिल्कुल
अच्छा, ये बताइए हरीश जी, आप ये सब तो ठीक है, लेकिन आप यहाँ पे आठ दिन से हैं और नौ दिन से भी हो सकते हैं, और दिन रात यहीं पे ही है।
जी बिल्कुल। हाँ जी बिल्कुल मैम, ये आप हमारा देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास कुछ अपने कपड़े वपड़े हमने रखे हुए हैं जिसमें हम रातों दिन इसी में अभी जो है समय अपना दे रहे हैं। इसके साथ मैम हमारे पास कुछ और भी इक्विपमेंट्स हैं इसमें, जैसे कि जो है ये ऑटोक्लेव, ये एक हमारे पास ये होता है एम्बू बैग।
अच्छा, हाँ बता दीजिए। हाँ हाँ हाँ।
एम्बू बैग होता है ये, जैसे कि ऑक्सीजन ब्रीथिंग के लिए होता है, ऑक्सीजन भी उससे जो है दिया जा सकता है पेशेंट को इन the case अगर ये चीज़ नहीं काम करती है तो फिर ये भी इसमें जो है रखा गया है।
ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो रही है, काम करते तो। हाँ।
इसके साथ में हमारे और भी कुछ इक्विपमेंट्स इसमें, जैसे कि ये आप देख सकते हैं आरबीएस के लिए होता है।
अच्छा, यहाँ पे देखिए इंजेक्शन, सिरिंजेस, अगर थोड़ा आगे आ, आपको तकलीफ तो होगी आने में आगे राहुल, लेकिन थोड़ा अगर आप आगे आके दिखा सकते हैं तो ये देखें, ये सारे सिरिंजेस
हाँ, सिरिंजेस हैं। हाँ जी जी जी। हाँ जी हाँ जी। ये सिरिंजेस हैं और ये हमारा ग्लूकोमीटर है। अगर जो है किसी का शुगर लेवल अप है डाउन है तो वो भी हम जो है यहाँ पर उनका चेक करके ट्रीटमेंट दे सकते हैं।
चेक करके फिर इमीडिएटली ट्रीट कर देंगे। हाँ जी।
जी जी जी। इसके साथ मैम और भी कुछ चीज़ें होंगी हमारे पास, जैसे कि स्टेथोस्कोप है, माइक्रोपोर है, ग्लव्स हैं हमारे हैं, या एस्प्रिन टैबलेट भी हमारे पास अवेलेबल है।
और हाँ, स्टेथोस्कोप जी, सारी चीज़ें, सारी सारी बेसिक चीज़ें तो मौजूद हैं ही, लेकिन एडवांस चीज़ें भी मौजूद हैं।
जी जी जी।
अब आपके बारे में हम बात करते हैं।
हाँ जी।
आपने बताया कि कपड़े वपड़े यहीं रखे हुए हैं, ये एक बैग है यहाँ पे, उसी में इनके कपड़े हैं।
हाँ हाँ हाँ।
आठ दिन नौ दिन हो गए हैं, घर नहीं गए हैं, यहीं सो रहे हैं, उठ रहे हैं। अब थोड़ी दिक्कत तो है, लेकिन लाइफ को बचाने के लिए आप ये कर रहे हो तो तसल्ली भी ज़रूर होगी।
मैम ज़्यादा तसल्ली तब होगी कि अर्जेंटली जो है उनको जो बहुत जल्दी से जल्दी जो सेफ जो है उनको बाहर सुरक्षित बाहर निकाला जाए।
निकालने
ये हमारी पहली जो है इच्छा भी है और कोशिश भी जारी है इसके लिए। तो आज जो है उम्मीद है कि आज ये काम पूरा हो जाए, क्योंकि हर एक दिन यही लग रहा है कि आज ये पूरा हो जाएगा, परसों ये पूरा हो जाएगा, कल निकल जाएंगे, थोड़ी देर बाद निकल जाएंगे।
जी।
लेकिन आज भी हम ये उम्मीद लगाए हैं कि शायद से आज जो है जो श्रमिक अंदर फंसे हुए हैं वो जो है बाहर आ जाएं। जी।
सो, अब ये कह रहे हैं कि अगर कुछ चाहते हैं इतनी मेहनत के बाद और दिन रात यहाँ पे रहने के बाद, तो वो सिर्फ ये है कि जल्द से जल्द वो श्रमिक बाहर आ जाएं और जिनके लिए इतना सारा ये इंतज़ाम किया गया है उन तक ये सब चीज़ें पहुंचाई भी जा सकें और उनको स्वस्थ करके आ, उनके अपने अपने घरों में भेजा जा सके। विनोद जी, बहुत मेहनत से आपने ये होल तैयार किया, कब शुरू किया, कब आपको कॉल आया? दिवाली का दिन था, आप ज़रूर दिवाली में घर पे नहीं होंगे।
नहीं मैम, हम दिवाली का घर पे नहीं गया, मतलब प्रोजेक्ट साइट में था। हम लोग हॉलीडे है उसी दिन, हम लोग दिवाली बनाने के लिए सब रेडी रेडी तैयार हो चुका था।
हम्म हम्म हम्म
उसी टाइम हमको इवनिंग फ़ोन आया था, तीन बजे, करीब तीन बजे आसपास फ़ोन आया था, तुम लोग ऐसे Tunnel Collapse हो गया, उसी जगह जाना है, रेस्क्यू करने के लिए जाना पड़ेगा, लाइफ लाइन पाइप डालना पड़ेगा, जल्दी सामान लेके पहुंच जाना बोला।
हम्म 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 जी।
उस दिन हम लोग रात रात हम लोग सामान लोड करके रात को करीब ग्यारह बजे वहाँ से ना ऋषिकेश से निकला।
हम्म।
ऋषिकेश से निकल के सुबह पाँच बजे पहुँच गया तेरह तारीख को।
ठीक है, क्या बोलते हैं इस मशीन को?
इस मशीन को बोलता है madam drill machine, P R D.
Drill machine. अच्छा, तो इससे आपने इसको आप ऑपरेट करते हैं, आप चलाते हैं?
हाँ मैम, मैं ऑपरेटर मैम, मैं चला, मैं और मैं क्रू मेंबर्स है, सब टीम मैंने मिल के बड़ा चलाया मैडम।
आप ही ने चलाई उस दिन भी? अच्छा, चलाया। अब मुझे ये बताइए कि किस तरीके से ये ऑपरेट करती है, कैसे क्या हुआ, किस दिन आपने काम शुरू किया?
हम लोग तेरह तारीख आया मैडम, उस दिन हम लोग को चलाने का मौका नहीं मिला था।
हाँ।
वो चाल रेडी कर रहा हूँ, तुम लोग वेट करो, इंतजार करो, चौदह तारीख को चालू करेंगे बोला। चौदह तारीख हम अंदर गया मैडम, टनल में चालू किया। उस दिन हम लोग को बहुत मुश्किल था, अंदर पूरा सरिया है, लोहा का चीज़ सब पड़ा था, उसी में सक्सेस नहीं कर पाया।
हम्म।
तैंतीस मीटर गया था, वो कोलैप्स हो गया, उसका आगे बढ़ नहीं सकता है।
हम्म। हम्म।
पूरा हमारा ड्रिलिंग मशीन साधन है वो अंदर कट हो गया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद बोला तुम मशीन बाहर निकालो, अमेरिका से आगर मशीन आ गया, उसके लिए हम लोग प्लेटफॉर्म बना के रेडी करना, स्पेस नहीं मिल रहा है, तुम बाहर चला जाना, बाद में देख देंगे बोल दिया मैं।
हम्म। ये कब हुआ, कौन सी तारीख को?
चौदह तारीख हुआ मैम।
ठीक है।
चौदह तारीख के बाद हम लोग को तीन दिन लगातार काम नहीं दिया, कुछ नहीं बोला।
हम्म।
आगर मशीन चला था, वो चौबीस मीटर गया, पहुंच गया था, मतलब एक मीटर डाया का आगर मशीन फाइलिंग किया था, उसी में एक मीटर से पहुंच नहीं पाया।
हम्म। हम्म।
उसके बाद उन लोग क्या बोला, अंदर एट हंड्रेड डाया का पाइप डालेंगे इसका अंदर, वो चला जाएगा बोल के उसको चेंज किया। उसी में हम लोग को टाइम मिला लगातार, उसका साधन भी थोड़ा ब्रेक डाउन हो गया, उसका सामान भी पार्ट्स आने में थोड़ा तीन दिन लगेगा बोला।
हम्म। हम्म।
तीन दिन वर्क में हमारा ड्रिलिंग लाइफ लाइन देना पड़ेगा, इसलिए हम लोग दोबारा बुलाया अठारह तारीख को।
हम्म। ठीक है। हाँ।
अठारह तारीख मॉर्निंग आठ बजे हम लोग को करीब बुलाया। आठ बजे अंदर गया मैं, आठ बजे अंदर गया कि सुबह मॉर्निंग आठ बजे गया।
सुबह। हाँ जी।
आ, मैं और मैं क्रू मेंबर्स पांच मेंबर्स था, उन लोग साथ चला गया था। लगातार हम लोग कोशिश किया, वो चौंतीस मीटर गया। चौंतीस मीटर जाने के बाद वो पाइप को पुश करते लेके जाएगा अंदर।
कहाँ से पाइप को पुश करते हैं आप, थोड़ा सा बताएंगे हमको, समझाएंगे?
पाइप हमको जाता मैडम इसी लाइन से ऊपर टॉप लाइन से, आ, हाँ वो मोटर से, मोटर में फिट कर देगा, मोटर के साथ इसको पुश करके लेके चला जाएगा।
ये ऊपर जो ऐसे जगह बना, कर्व बना है। ठीक है, तो वो पाइप पुश करते हुए अंदर पहुंचाइए आपने।
आ, आ, पुश करते अंदर पहुंचाया। वो पुश करने के लिए क्या ना, उसी में एक लॉक रहता है,
हाँ।
वो लॉक कट हो गया।
घूमता जा, अच्छा अच्छा।
वो अंदर वो कैसिंग के अंदर एक लॉक जैसे रहता है, उसको मारते मारते अंदर लेके चला जाता है, उसी में वो लॉक निकल गया।
हाँ। हाँ।
उसी कारण से हम लोग आगे नहीं बढ़ पाया।
हाँ।
उसके बाद बोला ठीक है तुम लोग कैसिंग नहीं लग पा रहे हो, चौंतीस मीटर पहुंच गया। उसके बाद तुम डी डी एच डालो, काली हैमर डाल के चेक करके देखो।
हाँ। हाँ।
उसी में हम लोग चेक करके देखा मैडम, बंदा अंदर मजदूर पचपन मीटर में मौजूद है। उन लोग बोला हम लोग के पास पाँच पचपन मीटर में पहुंच गया बोला, मतलब इन लोग भी पता चल गया इतना मीटर में इन लोग है बोल के, हम लोग काम भी आगे बढ़ सकता है।
पचपन मीटर पे दिखे आप? हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद हम वो हॉल से निकल दिया और उन्नीस तारीख हो गया, अठारह तारीख हम लोग मॉर्निंग गया, हॉल से हम लोग उन्नीस तारीख को शाम को पूरा निकल दिया, वो फेलियर हो गया।
उन्नीस तारीख को निकाल दिया होल से बाहर। हाँ हाँ।
फिर दोबारा हम लोग तीसरा हॉल उन्नीस तारीख रात को चालू किया। उन्नीस तारीख रात को चालू करके बहुत मुश्किल से बीस तारीख को रात को दस बजे पूरा हमारा क्रू मेंबर तीन दिन लगातार, कोई सोया भी नहीं, एक मिनट भी सोया नहीं, तीन दिन लगातार ऐसे कोशिश करके वो पहुंच गया, छः इंच का पाइप पहुंच गया।
कोशिश की, हाँ। छः इंच का पाइप जो जी।
उसके बाद उसको खाना,
उसके पहले छोटा पाइप था जिसे बात हुई थी।
वो वो क्या मैडम, वो अंदर से डीवाटरिंग पाइपलाइन है, उसी से क्या ना, उसी से अंदर का वेस्ट वाटर बाहर आने के लिए वो लाइन लगाता है।
हाँ। भारत
उसी से पहले ड्राई फ्रूट्स है, मोरी है, ऐसे से डाल के प्रेशर से भेजा है।
उस तरीके से भेजे थे।
प्रेशर से फैल से क्या होता है, वो फैल जाता है, उसको एक एक उठा उठा करना पड़ता है।
ठीक है, ठीक। हाँ।
इसलिए हम लोग लाइफ लाइन बनाया, उसी से उन लोग रस्सी डाल के वो खाना पीना सब ठीक से खींच के लेके जाता है।
खींचता है।
उसको दवाई मेडिसिन है, ऑक्सीजन है, उसको वाकी टाकी दे दिया, सब वो कैमरा लगाया।
मतलब आप तीन बार फेल हुए पहले, दो बार फेल हुआ, दो अलग अलग जगह पे किया था होल, फिर तीसरा अलग जगह पे होल करके तीसरी बार आप सक्सेसफुल हुए।
दो बार फेल हुआ, तीसरे में सक्सेस हुआ। हाँ मैम, दो अलग अलग, हाँ।
बहुत मेहनत की आप लोगों ने और आपने उन तक खाना पहुंचाने में, उन तक अच्छी जो उनके ज़रूरत की चीज़ें हैं उनको पहुंचाने में बहुत हेल्प की है।
तीसरे बार में, हाँ। मैम, हाँ मैम,
तो सबको की तरफ से आपका बहुत शुक्रिया।
thank you ma'am.
Thank you. और ये मशीन देखिए आप, ये वो मशीन है जिसके ज़रिए इस वक्त आ, वो छः इंच का होल किया गया और उस होल के ज़रिए जो छः इंच की पाइपलाइन डाली गई, अब अच्छा खाना, पानी, हर चीज़ अंदर वर्कर्स तक पहुंचाई जा रही है। और विनोद कुमार जैसे कई ऐसे लोग हैं जो लगातार प्रयासरत हैं, जिनको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। देखिए, उन्होंने बताया कि पहले दो जो होल्स डिग करने की कोशिश की गई थी, ड्रिल करने की कोशिश की गई थी, वो प्रयास इनके फेल हो गए थे, लेकिन उसके बावजूद प्रयास जारी रखा, बहुत मेहनत की। दिवाली में अपने घर में नहीं थे और तीसरा जो इनका एफर्ट था वो सक्सेसफुल हुआ, जिसके ज़रिए, जिसकी वजह से अब अंदर बैठे जो मज़दूर हैं, जो वर्कर्स हैं, उनको अच्छा खाना, मेडिसिन्स, दवाइयाँ वगैरह सब कुछ दिया जा रहा है। एक तरीके से इन्होंने एक लाइफ लाइन जो तैयार की है उसके लिए इन्हें बहुत अप्रिशिएट किया जाना चाहिए और बधाई दी जानी चाहिए।